तो प्यारे बच्चों नमस्कार। अभी इस वीडियो में हम 400 का वर्गमूल कैसे निकालें ये सीखेंगे। पहले आप ये समझिए कि वर्गमूल को हम कैसे लिखते हैं, अंडरूट से लिखते हैं, यानी अंडरूट 400 का वैल्यू कितना होता है इसको कैलकुलेट करेंगे। अंडरूट का मतलब क्या होता है, इसका घात एक बटे दो, ठीक है। अब हमें क्या करना है, देखिए बिल्कुल सिंपल है, हमें अपना अभाज्य गुणनखंड विधि काम में लेना है। अभाज्य गुणनखंड में करते क्या है, दी गई संख्या के हमें अभाज्य गुणनखंड करने होते हैं। अभाज्य गुणनखंड करने के लिए हम क्या करते हैं, उसमें अपनी अभाज्य संख्या का भाग देते हैं। ये अभाज्य संख्या कौन सी होती है, दो, तीन, पाँच, सात, एक से लेकर दस तक की अभाज्य संख्या है। सर्वप्रथम हमने इसमें दो का भाग दिया, भाग है दो बार, जीरो बार और जीरो बार। फिर इसमें दो का भाग एक बार, जीरो बार और जीरो बार। फिर इसमें दो का भाग पाँच बार, जीरो बार। फिर इसमें दो का भाग दो बार और पाँच बार, कितना आ गया, पच्चीस। पच्चीस में हमने देखा तो दो का भाग नहीं जा रहा है, तो आगे तीन का चेक किया नहीं जा रहा है, लेकिन पाँच का भाग जा रहा है पच्चीस में पाँच बार, फिर पाँच में पाँच का भाग आपका एक बार। तो यहाँ पर चार सौ के वर्गमूल की वैल्यू क्या आ गई, बिल्कुल सिंपल है। दो समान संख्या का जोड़ा एक बार यहाँ, दो समान संख्या का जोड़ा एक बार यहाँ, दो समान संख्या का जोड़ा एक बार यहाँ, इनका गुणा किया कितना आ रहा है, बीस। तो चार सौ का वर्गमूल कितना होता है, बीस होता है। यही हमारे यहाँ पर answer है। ओके, आसान है।